जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष पप्पू यादव एक दिवसिय दौरे को लेकर नालंदा जिला पहुँचे। इस दौरान पप्पू यादव ने अपने पार्टी के कार्यकरता मनीश कुमार के दादा स्वर्गिय शिवकुमार प्रसाद के श्राध कर्म में शिरकत की एवं परिजनों से मिलकर उन्हें सांत्वना भी दिया। इस दौरान जन अधिकार पार्टी के युवा नेता राजू दानवीर भी मौजूद रहे। वही राष्ट्रिय अध्यक्ष पप्पू यादव ने मौकामा और गोपाल गंज उप्चुनाव पर चुटकी लेते हुए कहा कि सब जातियों का अपराधी उप्चुनाव को लेकर मौकामा पहुँच रहा है। हम तो नितीश कुमार को इस चीज के लिए धन्यवाद देंगे। वही गुजरात के मोरभी में हुए पुल हाथसे में बीजेपी पर भी जमकर निशाना साथते हुए कहा कि 134 लोगों के मरने के बाद भी प्रधान मंत्री दिन भर में तीन बार कपड़े बदलते हैं। उसे देने के लिए 2,00,000 से ज्यादा और घायलों को 50,000 से ज्यादा देने की आपकी ओकात भी नहीं है। 50,000 तो पप्पू यादव सभी जगह जाकर लोगों को देने का काम करता है, आपकी सरकार को तो हमसे भी कम ओकात है। इसका मतलब सरकार का इंटेंशन सही नहीं है। सब बटवारा हो लें। भया हम क्या करेंगा अपके लिए। वे उपाय है। बहर दीन माफ्याओं को घड़ियां के नेताओं को ठीक करके पैसा देके आते हैं। और फिर 47.56 पर पूरी सोसाइटी चली जाते है। तो यह जो पूच रहे हैं। नेतिश कुमार जी। यदि देश का लीडर सीप बनना है तो उन्होंने जो परेज किया हुआ अच्छा किया। हम तो भाई धन्वाद देंगे कि ऐसे कोई आधार बिहार में और इस कंट्री में जिससे अभी 134 आद्मी मरा गुजरात में। गुजरात मोडल की बाद बार बार कल तीन बार कपरा बदले। नरेंदर मोडी। 134 आद्मी मरने के बाद आप तीन बार कपरा बदलेगा। क्या आपका आंक से आंसु भीं गया था क्या तीनों बार। और आज आप वहां जा रहे हैं तो आपके लिए रंग पोता ही हो रही है। जो बचा है उसके लिए धबाई मिल नहीं रहा है। जो मरा आप उसको 2 लाग से जाद है पैसा देने की उकाद नहीं है। पचासाजार गाहल वाले पचासाजार तो पपू यह यादा वहर जगा जाके देता है। तो आपकी सरकार को हमसे भी कम उकाद है। इसका मतलब है कि सरकार कि हिए का इंटेंशन सही नहीं है।